Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi Official Zone. आज हम लोगों को यहाँ पे teacher teaching and technology important question के यूनिट टू में आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करने वाली हूँ। यूनिट वन मैंने कल इवनिंग में सिक्स ओ क्लॉक यहाँ पे अपलोड कर दी थी, तो अगर आप में से जिस भी स्टूडेंट ने नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा ऑल सब्जेक्ट के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यूनिट वाइज। और फर्स्ट ऑफ ऑल इससे ज़्यादा करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने यूनिट वाइज भी इंपॉर्टेंट टॉपिक को गौर कर लिया किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक देखिएगा, नहीं तो playlist देख सकते हैं। कल मैं और डेली BEd 1st Year की छः बजे इवनिंग में वीडियो अपलोड होती है दोस्तों, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जैसे ही वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाएगा। तो आज मैं यहाँ पर आपको यूनिट टू बताने वाली हूँ। यूनिट वन मैंने जैसे आपको बताया कि मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, आज हम लोग यूनिट टू शेयर करेंगे। यूनिट टू में हमारा जो दो मेन टॉपिक आता है वो आता है फेजेस ऑफ टीचिंग और लेवल ऑफ टीचिंग। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं, आपको कुछ नहीं पता है कि इस वाले चैप्टर यूनिट में क्या है, तो इसलिए पहले मैं आप लोगों के सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पे लिख देती हूँ, then question start करती हूँ। बाइलिंगुअल है हिंदी और इंग्लिश में, तो वीडियो को हमेशा एंड तक देखिएगा। फेजेस ऑफ टीचिंग में उसके तीन टाइप बता रखे हैं, प्री एक्टिव, इंटरएक्टिव और पोस्ट एक्टिव। और उसके बाद लेवल ऑफ टीचिंग में उसके मेमोरी, अंडरस्टैंडिंग और रिफ्लेक्टिव। ये आपको टॉपिक करने हैं, ये एग्जाम में आपके आते ही आते हैं। चलिए देख लेते हैं किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। पहला आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे, discuss stages of teaching in detail, यानी कि शिक्षण के अवस्थाओं को विस्तृत विवेचन करना है। ये लॉन्ग क्वेश्चन में आया था। सबसे पहली बात, स्टेजेस पूछा जाए या फिर फेजेस पूछा जाए, आप कर सकते हैं क्वेश्चन कि शिक्षण की अवस्थाओं की विस्तृत विवेचना करनी है। और नेक्स्ट है, what do you mean by level of teaching, describe understanding level of teaching in detail, यानी कि शिक्षण के स्तरों से आप क्या समझते हैं और शिक्षण के समझ के स्तर का विस्तार का वर्णन करना है। ये भी लॉन्ग क्वेश्चन में आया था। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात इस वीडियो के स्टार्टिंग में बता रही हूँ, अगर आप लोगों को यूनिट वाइज भी इसके आंसर चाहिए, आंसर का मतलब मैं ये नहीं बोल रही कि मैं आपको ये सारे आंसर दूंगी, यूनिट वाइज जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर उसका सॉल्यूशन आप या नोट्स बोल सकते हैं तो आप लोग सिंगल भी ले सकते हैं। अगर किसी यूनिट में ही प्रॉब्लम है तो आपको पूरे नोट्स परचेज करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आप लोग यूनिट वाइज भी ले सकते हैं और कि देख सकते हैं कि किस तरीके से आप लोगों को क्वेश्चन का यानी कि जो टॉपिक आप कर रहे हैं, यानी मैंने आपको बताया कि स्टेजेस ऑफ टीचिंग हो गया और आपका लेवल ऑफ टीचिंग हो गया, तो उसके जितने टाइप हैं आप किस तरीके से और किन किन चीज़ों को कर सकते हैं, क्योंकि आपके क्वेश्चन लॉन्ग में ही आते हैं तो आप लोग उस तरीके को एक्सप्लेन कर सकते हैं। बाकी शॉर्ट में आएंगे तो आप इजीली कर लेंगे। तो आप लोग यहाँ व्हाट्सएप पे मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं, पेड है आपको पहले ही बता रही हूँ, चार्जेस आप लोग मुझे व्हाट्सएप पे पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट आपको थर्ड पूछा गया था जो कि शॉर्ट में आया था, फेजेस ऑफ टीचिंग है। तो फेजेस ऑफ टीचिंग में जैसे कि मैंने आपको ऊपर बता दिया कि फेजेस ऑफ टीचिंग में तीन उसके टाइप होते हैं, तो प्री एक्टिव, इंटरएक्टिव और पोस्ट एक्टिव। इसको आप लोग तीनों ही टाइप को थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर लीजिएगा शॉर्ट के हिसाब से।
अब आ जाता है question number four. Question number four में है enumerate the phases of teaching, क्योंकि लॉन्ग में है। Describe the interactive phases of teaching, discuss the utility of this knowledge for a teacher, यानी कि शिक्षण की अवस्थाओं का उल्लेख करना है, शिक्षण के अंत प्रक्रिया अवस्था का वर्णन करके, और एक शिक्षक के लिए इसका ज्ञान की उपयोगिता भी बतानी है। एक चीज़ और बता देती हूँ, काफ़ी स्टूडेंट को ये डाउट रहता है, अगर आप लोगों को प्रीवियस ईयर के आंसर चाहिए तो वो अलग बात होती है, बट कंटेंट में आप लोग का अलग मैटर होता है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट के डाउट होते हैं कि मैम ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में एक क्वेश्चन आया था वो नोट्स में नहीं है। पॉसिबिलिटी नहीं है कि आपके क्वेश्चन आंसर के हिसाब से आपकी बुक में भी आपको आंसर मिल जाएंगे, क्योंकि आप लोगों के टीचर के अकॉर्डिंग काफ़ी हद तक क्वेश्चन कभी-कभी उसमें ऐड कर दिए जाते हैं। तो इसीलिए उस टॉपिक के अंदर जितना अच्छे से उसमें एक्सप्लेन किया गया है उसे आप पढ़िए और उसमें अपने ओन से आपको लास्ट वाली लाइन आपको बतानी है, क्योंकि आप एक टीचर बनने जा रहे हैं तो शिक्षक के अकॉर्डिंग एक क्वेश्चन यहाँ पे बनता ही बनता है। बाकी के नोट्स जो आपको मिलेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को जो आप ब्रीफली आप देखेंगे दोस्तों, तो उसमें आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया, वो सारे पॉइंट आउट आप वहाँ पे लिख सकते हैं। अब यहाँ पे आ जाते हैं, वेरी शॉर्ट में एक क्वेश्चन आया हुआ था फिल इन द ब्लैंक में कि तीन स्टेजेस हैं टीचिंग, प्री एक्टिव बता दिया, पोस्ट और इंटरएक्टिव, ये आपके पूछा गया था कि शिक्षण की तीन अवस्थाएं होती हैं, पूर्व तत्परता अथवा अवस्था डैश, और यहाँ पे लिखा है ब्लैंक। तो आपको ये फिलिप में है, यहाँ पे वेरी शॉर्ट मैंने इसलिए ऐड कर दिया कि किस तरीके से आते हैं। सारे वेरी शॉर्ट मैंने एक्सप्लेन नहीं किया और ना यहाँ पे बताया है आपको। अगर आप में से स्टूडेंट काफ़ी चाहते हैं कि वेरी शॉर्ट के क्वेश्चन विद आंसर मैं अपलोड करूं, क्योंकि वो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, इसमें मैं आपको कह सकती हूँ कि रिपीट होते ही होते हैं, क्योंकि ऐसा बी एड सेकेंड ईयर का लास्ट ईयर हुआ था और मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन विद आंसर लेकर आई थी और काफ़ी स्टूडेंट की हेल्प हुई थी। तो इसलिए मैं आप लोगों से पूछूं, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएगा तो ही मैं वीडियो विद आंसर अपलोड करूंगी। बाकी कोई भी डाउट क्वेरी है आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करूंगी आप सबका रिप्लाई करूं। बाकी आप लोग व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं तो दोस्तों थोड़ा वेट करा करिए, ऐसा नहीं है कि उसमें ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हम लोग अवेलेबल रहते हैं, आपका रिप्लाई मिल जाएगा और कोई भी डाउट हो तब भी आप लोग पूछ लीजिए। बाद में अगर किसी चीज़ को लेकर भी आपको कन्फ्यूजन है या आप कुछ कहना चाहते हैं तो भी आप लोग आगे डायरेक्ट बात कर सकते हैं, तब भी आपको वहाँ पर रिप्लाई मिल जाएगा, चाहे आपको कुछ भी बोल रहा हूँ, राइट। तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन किए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की वीडियो बस इतनी ही है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो आप लोग को यूनिट थर्ड पे मिलेगी। तो मैं कोशिश करूँगी कि दो यूनिट आप लोग एक साथ ले आऊँ, जिससे आप लोगों को ज़्यादा ना करें। हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि इसकी पीडीएफ आप लोगों को मेरे वेबसाइट पे मिल जाएगी, W W W dot Riddhi official zone dot in पर। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग जाके देख लीजिएगा। और अगर अभी आप लोग रिसेंटली जा रहे हैं दोस्तों तो अभी मैं डाउनलोड उसमें मैंने अपलोड नहीं करी है, तो आप लोग अगर एक दो दिन बाद देख लें तो ठीक है, अदरवाइज़ बाद में कभी कोई वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग वेबसाइट पे जाके डायरेक्ट देखिए, डाउनलोड कर, कर सकते हैं। बाकी की वेबसाइट पे बहुत सारे आप लोग के अलग अलग वहाँ पे चीज़ें हैं, उसको भी डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो इतनी ही, नेक्स्ट वीडियो पे आप लोगों से मिलूंगी दोस्तों। Thank you for watching.